A special evening to all of you. आज हम बायो के सेशन से कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। ये भी क्या है, एक मिसलेनियस क्वेश्चन है। क्या है? मिसलेनियस क्वेश्चन है, ठीक है। और पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो और वहाँ से पीडीएफ ले लो, ठीक है। और साथ में रिवीजन, प्रीवियस क्वेश्चंस का रिवीजन भी आप लोगों का चलना चाहिए। I know इसमें मैक्सिमम गर्ल्स हैं और गर्ल्स बात को फॉलो करती हैं और मानती भी हैं। और प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को इस साल कॉलेज चाहिए, ठीक है, तो प्लीज़ आप लोग ना इस बार पूरी मेहनत लगा दो कि हाँ मुझे इस बार कहीं ना कहीं सेट हो ही जाना है, ठीक है। आपके पास टाइम बहुत कम है और अभी के टाइम में आप पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करो, ओके। अदर काम तो बाद में भी हो जाएगा। तो आज का ज्ञान कंप्लीट हो गया, इसी के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो गाइज़ आज के सेशन का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण उत्पन्न करता है, यानी मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण, सॉरी, संक्रमण कौन कॉज करता है, ठीक है, कौन कॉज करता है? क्या इन्फ्लुएंजा करता है, टाइफाइड करता है, टेटनस करता है या फिर मलेरिया करता है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दो। इस, ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, मैं दो तीन बार इसे समझा चुकी हूँ, ठीक है ना, ब्रीफली समझा चुकी हूँ। तो आप लोग प्लीज़ अब, अब जो मैं क्वेश्चंस बोला करूँगी ना उसका आप लोग आंसर्स दिया करो, ठीक है। और लास्ट में काउंटिंग कर लिया करो ताकि इससे आपको पता चलता रहेगा कि आप एग्ज़ाम के लिए पूरी तरह से प्रिपेयर्ड हो या ना हो, ठीक है। ये पर डे के टेस्ट सीरीज़ के रूप में आप लोग इसको, इस क्लासेस को लिया करो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो भी है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दो प्लीज़। तो इसके आंसर की तरफ मूव करते हैं। इसका आंसर क्या होगा? मलेरिया। मलेरिया पैरासाइट जो होता है वो क्या कॉज करता है? वो प्लाज्मोडियम कॉज करता है। क्या करता है? मलेरिया पैरासाइट प्लाज्मोडियम कॉज करता है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो बच्चों जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या बोल रहा है, अधिकतम प्रोटीन वाला वनस्पति खाद्य है। क्या है? अधिकतम प्रोटीन वाला वनस्पति खाद्य है। मैक्सिमम प्रोटीन पूछ रहा है कि इन चारों में से मैक्सिमम प्रोटीन किस में पाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शंस की तरफ मूव करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है? चना। सेकंड क्या बोल रहा है? मटर। थर्ड बोल रहा है सोयाबीन। फोर्थ क्या बोल रहा है? अरहर, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस में पाया जाता है? सोयाबीन में। किस में पाया जाता है? सोयाबीन में। अप्रॉक्स अगर वन कप, एक कप हम सोयाबीन लेते हैं तो उसमें अप्रॉक्स ट्वेंटी नाइन ग्राम क्या पाया जाता है? प्रोटीन होता है। क्या होता है? ट्वेंटी नाइन ग्राम प्रोटीन होता है, ठीक है, अप्रॉक्स, ओके।
चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। वैसे मैं बता देती हूँ कि मैंने एक जिक्र किया है, बात किया कि गर्ल्स बात मानती है, ऐसा बात नहीं होता है कि बॉयज़ बात नहीं मानते हैं, बॉयज़ भी बात मानते हैं, तो इसलिए गुस्सा होने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्योंकि मुझे लगा कि हो सके बॉयज़ इस पे कमेंट कर सकते हैं कि क्या बॉयज़ बात नहीं मानते, तो दोनों बात मानते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइज हमारा, डायबिटीज़ में रोगी का बढ़ जाता है। डायबिटीज़ जो पेशेंट होते हैं उनका क्या बढ़ जाता है, उनके बॉडी में किस चीज़ की मात्रा बढ़ जाती है? क्या सॉल्ट यानी नमक की मात्रा बढ़ जाती है, शक्कर यानी शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, प्रोटीन की मात्रा बढ़ जाती है, या फिर फैट यानी वसा की मात्रा बढ़ जाती है? ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा, ठीक है, कि डायबिटीज़ पेशेंट में किस का लेवल जो होता है हाई हो जाता है, जिसकी वजह से बीपी बढ़ता है या घटता है, ठीक है। तो किसका बढ़ता है, क्या नमक की बढ़ती है? बिल्कुल नहीं। किसका बढ़ता है? शुगर का यानी शक्कर का। शुगर लेवल जो होता है डायबिटीज़ पेशेंट में वो हाई हो जाता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। तो गाइस जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या बोल रहा है, विटामिन सी का उत्तक उत्तम स्रोत है। विटामिन सी का उत्तम स्रोत क्या है, ठीक है। क्या सेब है, आम है, आंवला है या दूध है? विटामिन सी सबसे ज़्यादा किससे मिलता है, सबसे ज़्यादा किससे मिलता है? तो ये आप लोग बहुत छोटे से पढ़ते आए हो, इसका आंसर हंड्रेड परसेंट बच्चों का सही होगा। सो वेरी गुड। इसका आंसर क्या होगा? Option C, option C is correct, यानी क्या होगा? आंवला। आंवला में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। यहाँ सबसे ज़्यादा उत्तम बोल रहा है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। उत्तम यानी मैक्सिमम बोल रहा है, ठीक है। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, डायलिसिस का उपयोग किया जाता है। ये भी क्वेश्चन क्या है, रिपीटेड क्वेश्चन है। जब मैं किडनी के बारे में सारे क्वेश्चंस को, एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में जब सारे को एक टॉपिक से जब मैं क्वेश्चंस कराती थी, तो उस समय जितने भी मैंने क्वेश्चंस डील किए उसमें डायलिसिस के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस को मैंने डील किया था। तो आई होप अगर आप लोग प्रीवियस वीडियोस देखते होंगे तो आपको याद होगा कि डायलिसिस क्या है, ठीक है, डायलिसिस का यूज़ कहाँ करते हैं, ठीक है, और कैसे करते हैं, ठीक है, इसका वर्ड क्या है, ये सब मैंने बता रखा है आप सभी को, ठीक है। तो क्या है, डायलिसिस का उपयोग किया जाता है, किस चीज़ में किया जाता है? दिल के लिए, दिमाग के लिए, गुर्दे के लिए या फिर यकृत के लिए? जल्दी से इसका आंसर बता दो आप लोग कमेंट सेक्शन में कि डायलिसिस का उपयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है। तो किस चीज़ के लिए किया जाता है? इसको गुर्दे में किया जाता है, के लिए यहाँ पे थोड़ा ये है, गुर्दे में किया जाता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है? ब्लड ब्लड प्यूरिफिकेशन, ठीक है, ब्लड को प्यूरिफाई करता है, ठीक है ना, ब्लड लेवल को मेंटेन करता है, ओके, पीएच लेवल को, ब्लड में पीएच लेवल को भी मेंटेन करता है। मतलब समझो कि डायलिसिस एक तरह से आर्टिफिशियल किडनी का वर्क करता है। क्या करता है? आर्टिफिशियल किडनी का वर्क करता है, ठीक है। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, एच आई वी से होने वाला रोग है। एच आई वी से होने वाला रोग आपसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम एच आई वी का फुल फॉर्म जानते हैं। क्या एच आई वी का फुल फॉर्म जानते हैं? एच आई वी क्या होता है? अगर किसी को पता है तो जल्दी से लिख दो कमेंट बॉक्स में, आप भी लिखोगे, ठीक है। ह्यूमन इम्यूनो डबल एम होता है, immuno deficiency deficiency virus, okay, यही इसका क्या होता है, फुल फॉर्म होता है। तो इससे होने वाला रोग, ये कौन से रोग को कॉज करता है, यही आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शंस की तरफ मूव करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, आज तक होता है, कैंसर होता है या एड्स होता है, ठीक है। तो ट्यूबरक्लोसिस किस बीमारी के कारण होता है, सॉरी किस बैक्टीरिया के कारण होता है, किस बैक्टीरिया के कारण होता है। बैक्टीरिया का नाम अगर आप लोगों को पता है तो जल्दी से लिख दो, किस बैक्टीरिया के कारण ट्यूबरक्लोसिस होता है। तो क्या होता है उस बैक्टीरिया का नाम, उस बैक्टीरिया का नाम है mycobacterium, mycobacterium tuberculosis, tuber tuberculosis, okay, यही उस बैक्टीरिया का नाम है जिसकी वजह से क्या होता है, ट्यूबरक्लोसिस होता है। ट्यूबरक्लोसिस को और क्या बोलते हैं हम उसे, टीबी भी बोलते हैं, कॉमन लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, टीबी, ओके। तो एचआईवी से क्या होता है, क्या ट्यूबरक्लोसिस होता है? बिल्कुल नहीं। आज तक होता है? बिल्कुल नहीं। कैंसर होता है? बिल्कुल नहीं। क्या होता है? एड्स होता है। क्या होता है? एड्स होता है, ठीक है। एचआईवी से क्या होता है? एड्स होता है। एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Acquired, a acquired A C Q U I R D, acquired आगे इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है, यही एड्स का फुल फॉर्म होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एचआईवी से होने वाला रोग कौन सा है? तो एड्स है, ठीक है। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या बोल रहा है। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, पोलियो रोग का जनक है, यानी पोलियो रोग क्या है, ठीक है ना, क्या वो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया है, पोलियो डिजीज़ क्या बैक्टीरिया है, फंगस है, वायरस है या प्रोटोजोआ है, ठीक है। तो ये किस टाइप का डिजीज़ है, क्या ये बैक्टीरियल डिजीज़ है, फंगल डिजीज़ है, वायरल डिजीज़ है या फिर प्रोटोजोआ डिजीज़ है, प्रोटोजोअल डिजीज़ है, ठीक है। तो ये क्या है गाइज, ये एक वायरल डिजीज़ है, बैक्टीरिया जो है एक वायरल डिजीज़ है, विषाणु है, ठीक है।
वायरल डिजीज़ है तो क्या होगा? सबसे पहले ये बता दो, वायरल डिजीज़ है तो क्या होगा? इसके वायरस जो होंगे वो एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से क्या होंगे? स्प्रेड होंगे। स्प्रेड होंगे यानी फैलेंगे, स्प्रेड होंगे, ठीक है। मतलब एक पर्सन से, वन पर्सन से दूसरे पर्सन में, सेकंड पर्सन में क्या होगा? ट्रांसफ़र होगा, ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। ये डिजीज़ पोलियो डिजीज़, ठीक है ना, पोलियो डिजीज़। और पोलियो इसका वायरस का नाम क्या होता है? तो उस वायरस का नाम है जिसे पोलियो डिजीज़ होता है, उस, उस वायरस का नाम क्या है? पोलियो वायरस। क्या नाम है उस वायरस का? पोलियो वायरस, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, एक्स्ट्रा नॉलेज है, मैं बता दूं कि जब पोलियो वायरस बॉडी में एंटर करता है ना तो सबसे पहले किस पर अटैक करता है? तो आपके स्पाइनल कॉर्ड पे। किस पे? स्पाइनल कॉर्ड पे, ठीक है। और जब स्पाइनल कॉर्ड पे वो अटैक करता है तो क्या कॉज कर देता है वो? पैरालिसिस बॉडी में, बॉडी को क्या करता है? पैरालाइज्ड कर देता है। बॉडी के किसी ऑर्गन, ऑर्गन को क्या कर देता है? पैरालाइज्ड कर देता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। साथ में आप लोग आंसर्स हर एक क्वेश्चंस का कमेंट में करते जाओ, ओके। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है? मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? ये क्वेश्चन बहुत इजी है, आप सभी को पता होगा, हंड्रेड परसेंट राइट आंसर मिलने वाला है मुझे, ठीक है। तो वेरी गुड। तो फिर चलो इसी क्वेश्चन को फिर से हम रिपीट कर देते हैं। तो इंग्लिश में इस बार रिपीट करेंगे। Which element is found in maximum quantity in the human body, ठीक है। क्या कार्बन है, सॉरी ऑक्सीजन है, कार्बन है, आयरन है या नाइट्रोजन है? तो आप सभी को पता है कि सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है बॉडी में? ऑक्सीजन। क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए इज करेक्ट, यानी क्या होगा? ऑक्सीजन पाया जाता है। इसी के साथ हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। तो बच्चों जो अगला प्रश्न है वो क्या बोल रहा है? निम्नलिखित में से कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है? निम्नलिखित में से कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है? Which of the following is found only in females, ठीक है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं और आपसे पूछ रहा है कि इन चारों में से कौन एक है जो सिर्फ फीमेल में पाई जाती है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या बोल रहा है? थायराइड। थायराइड ग्लैंड दोनों में, बोथ में पाई जाती है, यानी दोनों मेल एंड फीमेल में पाई जाती है, ठीक है। प्यूटिटरी, प्यूटिटरी ग्लैंड भी क्या होता है? दोनों में पाई जाती है। चलो थायराइड ग्लैंड के बारे में एक और चीज़ जान लेते हैं कि थायराइड ग्लैंड जो होता है वो क्या सेक्रेट करता है? T three hormone and T four hormone, ठीक है। ये दोनों हार्मोन कौन सेक्रेट करता है? थायराइड ग्लैंड। कौन सेक्रेट करता है? Thyroid gland. टी थ्री को क्या बोलते हैं हम? ट्राइडियो थायरो, थायरोनिन, ठीक है ना। क्या बोलते हैं टी थ्री को? ट्राइडोथायरोनिन, ट्राइडोथायरोनिन। और टी फोर को क्या बोलते हैं? थायरॉक्सिन। क्या बोलते हैं? थायरॉक्सिन, ठीक है। ये एक्स्ट्रा था बट इसे याद रखिएगा। प्यूटरी ग्लैंड आपको पता है प्यूटरी ग्लैंड कहाँ पाया जाता है? ब्रेन के निचले हिस्से में, मस्तिष्क के निचले हिस्से में पाया जाता है और बोथ मेल एंड फीमेल दोनों में पाया जाता है, ठीक है ना। अंडाशय की बात करते हैं तो ओवरी, ओवरी जो होता है वो सिर्फ फीमेल में पाया जाता है। क्या कभी आपने सुना है कि मेल में ओवरी पाया जाता है? बिल्कुल नहीं, ठीक है। किस में पाया जाता है? फीमेल में पाया जाता है। अंडाशय कहाँ पाया जाता है? फीमेल में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option C is correct. I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन इजी वे में समझ में आ गया होगा। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। तो गाइस जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या बोल रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा काम गुर्दा नहीं करता? यानी चार सेंटेंस दिए गए हैं और आपसे पूछ रहा है कि किडनी का कौन सा वर्क नहीं है, गुर्दा कौन सा काम नहीं करता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है? रक्त पीएच का नियमन, ठीक है, यानी regulation of blood pH, blood pH को रेगुलेट करता है। तो जी हाँ बिल्कुल करता है। ब्लड पीएच को क्या करता है? रेगुलेट करता है किडनी, तो ये सही है, ठीक है ना। शरीर से उप sorry removal of metabolic waste from the body, आप बॉडी से मेटाबॉलिक वेस्ट को आउट करता है, जी बिल्कुल करता है। फिल्टरेशन करके मेटाबॉलिक जो वेस्ट होते हैं उसको बॉडी से बाहर कर देता है, ठीक है ना, यूरिन के थ्रू। ओके, तो ये ये इसका वर्क है, ये भी वर्क है। प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज़, मतलब हिंदी में क्या दे रहा है? प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन, तो बिल्कुल नहीं, ये एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन नहीं करता है, किडनी एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन नहीं करता है। तो आखिर करता कौन है? ये अगला प्रश्न हो सकता है ना, तो कौन करता है? बीटा सेल्स। कौन करता है? बीटा सेल्स, ठीक है, ये याद रखिएगा कौन करता है एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन? बीटा सेल्स। आपको मैं बताऊं कि व्हाइट ब्लड सेल क्या करता है? एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करता है और फाइट करता है आपके बॉडी में इन्फेक्शन से, वो फाइट करता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी इज करेक्ट, यानी ऑप्शन सी जो इसका होगा वो उत्तर होगा, ठीक है। लास्ट वाला ऑप्शन भी देख लेते हैं, regulation of osmotic pressure in blood, बिल्कुल किडनी क्या करता है? रेगुलेट करता है ऑस्मेटिक प्रेशर को आपके ब्लड में, ठीक है ना। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? तो ये आप लोग बहुत शुरू में ही पढ़े होंगे, आई मीन शुरू की क्लासेस में ही पढ़े होंगे कि पौधा होता है उसमें क्या होता है, दो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं, ठीक है ना। सपोज ये क्या है आपका पौधा है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है कि एक खाना पूरे बॉडी प्लांट के बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाता है और एक क्या करता है, रॉ मटेरियल्स को पहुंचाता है। क्या करता है, रॉ मटेरियल्स को। रॉ मटेरियल्स मतलब वाटर को, ठीक है, न्यूट्रिएंट को, ये सब क्या करता है, पहुंचाता है। और एक खाना भोजन बनने के बाद, तो इसमें क्या होता है, दो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं, एक जाइलम होता है और एक फ्लोएम होता है, ठीक है ना। तो जाइलम का वर्क क्या है, रॉ मटेरियल्स को पहुंचाना, यानी वाटर का ट्रांसपोर्ट। वाटर का ट्रांसपोर्ट कौन कर रहा है, जाइलम। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी इज करेक्ट, यानी जाइलम, ठीक है। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जाइलम। अगर यहीं पे रहता कि फूड को कौन ट्रांसपोर्ट करता है, अगर इस क्वेश्चन में क्या रहता है, फूड को कौन ट्रांसपोर्ट करता है, तो आंसर क्या होता है हमारा, फ्लोएम होता है, ठीक है ना। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है बच्चों, उत्तेजना के समय निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है, ठीक है। किस समय पूछ रहा है, उत्तेजना के समय सबसे ज़्यादा जो अधिक मात्रा में हार्मोन का प्रोडक्शन होता है वो किस हार्मोन का होता है, ठीक है ना। फर्स्ट ऑप्शन क्या दे रहा है, फर्स्ट ऑप्शन पढ़ते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है, कोर्टिसोन। सेकंड क्या बोल रहा है, सीरोटोनिन। और थर्ड क्या बोल रहा है, एड्रेनालिन। और फोर्थ क्या बोल रहा है, एस्ट्रोजन। तो क्या सबसे ज़्यादा कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, तो वो इस एड्रेनालिन होता है। क्या होता है, एड्रेनालिन हार्मोन, ठीक है। क्या होता है, एड्रेनालिन हार्मोन जो होता है वो लार्ज क्वांटिटी में क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। कब होता है, उत्तेजना के समय, ठीक है। चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अल्जाइमर डिमेंशिया यह किसकी बीमारी है, अल्जाइमर डिमेंशिया किसकी बीमारी है, ठीक है। क्या बोल रहा है, Alzheimer dementia is a disease of which of the following. चार ऑप्शंस दिए गए, चार ऑप्शंस दिए गए हैं और आपसे पूछ रहा है, ठीक है ना। इसके बारे में भी मैं बता चुकी हूँ, बट फिर से बता देती हूँ, ठीक है। और जिसको आंसर आता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दो। तो क्या ये ब्रेन रिलेटेड डिजीज़ है, किडनी रिलेटेड डिजीज़ है, लीवर रिलेटेड डिजीज़ है या हार्ट रिलेटेड डिजीज़ है? जल्दी से जिसको पता है वो आंसर लिख दो। तो ये क्या है, ब्रेन रिलेटेड डिजीज़ है। क्या है, ब्रेन रिलेटेड डिजीज़ है। अल्जाइमर डिमेंशिया जो है वो ब्रेन रिलेटेड डिजीज़ है, ठीक है। क्या है, ब्रेन रिलेटेड डिजीज़ है। इस बीमारी की वजह से होता क्या है, इस बीमारी की वजह से क्या होता है, ये आप लोगों को बता देती हूँ कि अगर ये किसी पर्सन को बीमारी हो जाता है तो वो धीरे धीरे ना अपने मेमोरी, जो पुरानी बातें रहता है उसे भूलना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। उसके सोचने समझने की क्षमता जो होती है वो कम होती चली जाती है, ठीक है, वो कम होती चली जाती है। तो समझ में आ गया। और ये बहुत डेंजरस डिजीज़ है, इसको देख के तो लग ही रहा है ना सुन के इसके बारे में।
तो चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आप लोग प्लीज़ ये क्वेश्चन याद रखना कि अल्जाइमर डिमेंशिया किस ऑर्गन से रिलेटेड डिजीज़ है, तो किससे है? ब्रेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है गाइस, यदि किसी व्यक्ति को बाईपास सर्जरी कराने को कहा जाए तो यह व्यक्ति निम्नलिखित में से किससे पीड़ित है? यानी ये इसमें बात किसकी कर रहा है? बाईपास सर्जरी की। किसकी कर रहा है? बाईपास सर्जरी की, ठीक है ना। तो आपसे यही पूछ रहा है कि बाईपास सर्जरी किस ऑर्गन का होता है, किस ऑर्गन का ये सर्जरी होता है। पहले इसका पूरा नाम जान लो। इसको सिर्फ कॉमन वर्ड में बाईपास सर्जरी बोलते हैं, लेकिन इसको पूरा बोलते हैं सी ए बी जी। क्या बोलते हैं? C A B G. C मतलब क्या हो गया? कोरोनोरी। देखो अब इसका मैं फुल फॉर्म बताऊंगी तो आप सभी पता कर लोगे कि ये किस ऑर्गन से रिलेटेड डिजीज़ है। सेकंड क्या है? Artery, coronary artery bypass, bypass grafting, ठीक है। ये एक सर्जरी होता है जो कि किस ऑर्गन से रिलेटेड है? हार्ट से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है ना। इस, इस सर्जरी में किस चीज़ का सर्जरी होता है? कोरोनरी और आर्टरी का, ठीक है। एक जगह से लगा, एक जगह से निकाल कर आर्टरी को दूसरे जगह फिक्स किया जाता है और कोरोनरी को ब्लॉक किया जाता है, ठीक है। यह सर्जरी किससे रिलेटेड है? तो आपके हार्ट से, हार्ट प्रॉब्लम से रिलेटेड है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। ये सर्जरी का फुल नेम है सी ए बी जी। इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है गाइस? निशांधता किसकी कमी से होता है? निशांधता यानी ब्लाइंडनेस, ब्लाइंडनेस किसकी कमी से होता है? तो ये सभी को पता है कि ब्लाइंडनेस किसकी कमी से होता है? विटामिन की कमी से। लेकिन किस विटामिन की कमी से? चलो ऑप्शंस की तरफ मूव करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है? ग्लूकोज की कमी से। सेकंड बोल रहा है विटामिन की कमी से। थर्ड बोल रहा है विटामिन बी टू की कमी से, विटामिन ए की कमी से। तो इस क्वेश्चन का आंसर सबको पता होगा, ठीक है। नहीं पता होगा तो भी आप तुक्का लगा सकते हो कि विटामिन ए की कमी से जो होता है वो निशांधता डिजीज़ होता है, यानी ब्लाइंडनेस रोग होता है। किसकी कमी से? विटामिन ए की कमी से। आई होप आप लोगों को आज का सेशन अच्छा लगा होगा। इसी क्वेश्चन के साथ आज के सेशन को एंड करते हैं, ठीक है। और आप लोग प्लीज़ मन लगा के पढ़ो। प्लीज़ मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इससे बेनिफिट आप ही का है, मेरा कोई बेनिफिट नहीं है, बट आपका है। हाँ, मेरा बेनिफिट ये है कि हाँ, मैंने जिस बच्चे को पढ़ाया वो सेलेक्ट हो गया, ठीक है। बट ज़्यादा बेनिफिट आप ही का है, मेरा तो सिर्फ नाम हो सकता है। तो प्लीज़ आप लोग पढ़ो थोड़ा मन लगा कर, क्योंकि टाइम बहुत कम है और ये टाइम जब चला जाएगा तो दोबारा नहीं आएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आज के सेशन को हम एंड करते हैं। Thank you, thanks a lot guys.